Hello guys, welcome back to our channel S F YouTuber में आपका होस्ट एंड दोस्त रोनी। सो इस वीडियो में हम लोग पोको की एक अपकमिंग smartphone के बारे में डिस्कस करेंगे। सो पोको की तरफ से एक 5G फ़ोन बहुत जल्द देखने को मिलेगा एंड ये फ़ोन पहले ग्लोबल मार्केट में देखने को मिलेगा, उसके बाद ये फ़ोन इंडियन मार्केट में भी देखने को मिलेगा। एंड ये फ़ोन होगा पोको एक्स फोर का सक्सेसर पोको एक्स फाइव। हाँ दोस्तों, ये फ़ोन आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगा एंड पॉसिबिलिटी ज़्यादा है कि ये फ़ोन आपको दिसंबर महीने के अंदर ग्लोबल मार्केट में देखने को मिलेगा एंड ये फ़ोन जनवरी महीने के अंदर इंडियन मार्केट में भी देखने को मिलेगा। सो Poco X five five G में आपको क्या कुछ specification देखने को मिलेगा, ये फ़ोन आपको कब तक इंडिया में देखने को मिलेगा एंड ये फ़ोन क्या प्राइस ब्रैकेट के अंदर इंडिया में देखने को मिलेगा, तो इन सारे सवालों के ऊपर बात करेंगे इस वीडियो में। सो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, सो वीडियो की एंड तक जुड़े रहना। पहले डिस्प्ले डिजाइन के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर 6.67 इंची full H D plus 120 hertz refresh rate वाला यहाँ पर I P S L C D का पैनल देखने को मिलेगा। हाँ दोस्तों, यहाँ पर एमोलेड का पैनल देखने को नहीं मिलेगा, यहाँ पर I P S L C D का पैनल देखने को मिलेगा। एंड बैक साइड पे क्वाड कैमरा का सेटअप देखने को मिलेगा, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर होगा। एंड इसके अगर बिल्ड के बारे में बताऊँ तो बैक पे प्लास्टिक बिल्ड देखने को मिलेगा एंड प्लास्टिक फ्रेम भी देखने को मिलेगा। So build, display and design के बारे में बात करूँ तो जिस प्राइस पॉइंट में फ़ोन आएगा उस प्राइस पॉइंट में यहाँ पर आपको बिल्ड, डिस्प्ले एंड डिजाइन आपको ठीक ठाक देखने को मिलेगा। चिपसेट के बारे में बताऊँ तो यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन की चिपसेट देखने को मिलेगा, Snapdragon seven seven eight G plus का चिपसेट देखने को मिलेगा, जिसका एंटूटू स्कोर साढ़े पाँच लाख से ऊपर आता है तो आपको अच्छा परफॉर्मेंस प्रोवाइड करेगा। सिक्स एन एम पे बेस्ड है तो आपको तगड़ी बैटरी एफिशिएंसी प्रोवाइड करेगा। एंड यहाँ पर एडिनो सिक्स फोर्टी टू एल का गेमिंग ग्राफिक्स है तो इससे आप हल्का फुल्का नहीं हाई लेवल का गेम ईजिली खेल पाएंगे, तो आपका परफॉर्मेंस का लेवल आपको ठीक ठाक देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पर L P D D R four X RAM and U F S three point one का स्टोरेज का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा। Poco X five five G out of the box Android 12 यहाँ पर देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पे पोको की U I M I U I thirteen out of the box देखने को मिलेगा। तो एम आई यू आई में थोड़ा बहुत एस बूट एंड बाग देखने को मिलता है, बट इस बूट को इजीली डिलीट कर पाओगे तो आपको एंड्रॉइड के एक्सपीरियंस भी ठीक ठाक देखने को मिलेगा। कैमरा के बारे में बताऊँ तो बैक पे क्वाड कैमरा का सेटअप देखने को मिलेगा पोको एक्स फाइव में। सिक्सटी फोर एम पी का मेन सेंसर होगा, यहाँ पर आपको ओ एस का सपोर्ट भी देखने को मिल सकता है। उसके साथ थर्टीन एम पी का एक अल्ट्रा वाइड सेंसर, फाइव एम पी का एक मैक्रो एंड टू एम पी का आपको एक डेप्थ सेंसर देखने को मिलेगा। एंड बैक से आप फोर के पैनल बुक एच सब कुछ कर पाओगे एंड बैक पे फ्लैश देखने को मिलेगा। एंड अगर फ्रंट पे आओगे तो फ्रंट पे यहाँ पर सिक्सटीन एम पी का एक सेल्फी शूटर देखने को मिलेगा एंड फ्रंट से आप थाउजेंड एटी पे वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। एंड कैमरा मेरे हिसाब से आपको ठीक ठाक देखने को मिलेगा, कैमरा से ज़्यादा एक्सपेक्ट मत कीजिए। बैटरी के बारे में बताऊँ तो यहाँ पर आपको छः हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलेगा। हाँ दोस्तों, बैटरी आपको थोड़ा बड़ा देखने को मिलेगा, उसके साथ आपको सिक्सटी सेवन what की सुपर फास्ट चार्जिंग देखने को मिलेगा एंड टाइप सी की पोर्ट देखने को मिलेगी। सो एक decent battery, super fast charging and type C port, तो इन तीनों की कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा।
सेंसर के बारे में बताऊँ तो यहाँ पे side mounted fingerprint scanner, face unlock, proximity, geometry, gyroscope, light, compass, three point five M jack, I R blaster and यहाँ पे आपको ड्यूल स्टीरियो स्पीकर का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा। सो आपको सेंसर के मामले में कोई भी इशू नहीं आएगा। Poco X5 5G में डेडिकेटेड सिम स्लॉट का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा, तो आप दो सिम एक साथ यूज कर पाएंगे, बट दो सिम के साथ एक एसडी कार्ड एक साथ यूज नहीं कर पाओगे। वेरिएंट के बारे में बताऊँ तो पोको X5 का जो बेस वेरिएंट स्टार्ट होगा वो होगा six G B sixty four G B से इसका बेस वेरिएंट स्टार्ट होगा इंडिया में। एंड इसका अगर LAUNCH DATE के बारे में बताऊँ तो ये फोन आज ही Indian B I S and F C C certification पे लिस्ट हो गया है। इसका मतलब ये फोन आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगा एंड पॉसिबिलिटी ज़्यादा है कि ये फोन आपको ग्लोबल मार्केट में पहले देखने को मिलेगा। एंड लीक्स के मुताबिक ये फोन आपको दिसंबर एंड से पहले ग्लोबल मार्केट में देखने को मिल, मिलेगा। एंड इसका अगर इंडियन LAUNCH DATE के बारे में बताऊँ तो अकॉर्डिंग टू लीक्स एंड रूमर्स ये फोन आपको जनवरी के अंदर इंडिया में भी देखने को मिलेगा पोको X5। And इसका प्राइसिंग के बारे में बताऊँ तो ये फोन आपको अंडर 20,000 के नीचे ही देखने को मिलेगा, क्योंकि पोको का फ़ोन काफ़ी एग्रेसिव प्राइस पर इंडिया में लॉन्च होता है, तो ये फ़ोन भी आपको काफ़ी एग्रेसिव प्राइस पर ही देखने को मिलेगा। ये फ़ोन आपको 17,000 से लेकर 20,000 के बीच में ये फ़ोन आपको इंडिया में भी देखने को मिलेगा। सो आप लोग क्या Poco X5 5G इस फोन के लिए वेट करोगे? कमेंट सेक्शन में जरूर बताना।